दोस्तों, साल 2013 में रिलीज की गई फिल्म Fukrey तो आप सभी लोगों ने जरूर देखी होगी, जिसकी कहानी तीन लड़कों पर आधारित थी और ये तीनों ही लड़के लड़कियों में काफी इंटरेस्ट लेते हैं, साथ ही कई तरह से ज्यादा पैसे कमाने की चाह भी रखते हैं। और इसी कहानी को फिल्म में नजर आए कलाकारों ने अपने किरदारों से बेहद खूबसूरती से पर्दे पर उतार कर इस फिल्म को सुपर डुपर हिट बनाया। इतना superhit बनाया कि आज भी दर्शक फिल्म को बार-बार देखना पसंद करते हैं। इतना ही नहीं, उनमें से कुछ दर्शक तो ये भी डिमांड कर रहे हैं कि फिल्म का थर्ड पार्ट भी लाया जाए। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि आप लोगों की डिमांड को एक्सेप्ट कर लिया गया है? खबरों के अनुसार अब जल्द ही फिल्म का थर्ड पार्ट आ रहा है, यानी कि अब सब लोगों को Fukrey 3 मूवी जल्द ही देखने को मिलेगी। तो इसलिए आज की इस वीडियो में हम आपको Fukrey 3 फिल्म की कहानी, स्टार कास्ट, रिलीजिंग डेट से जुड़ी सारी जानकारियां देंगे। मगर उससे पहले आप इस फिल्म के लिए हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें। साल 2013 में Farhan Akhtar के तले बनी मूवी Fukrey, जो बॉक्स ऑफिस पर तहलका मचाती हुई नजर आई थी, जिसकी कहानी तीन फुकरे लड़कों पर आधारित थी, जिनका इंटेंशन होता है कि लड़कियां इन्हें बार-बार देखें। इसके साथ ही इन्हें लॉटरी लगाने का भी बहुत शौक था, जिसके चलते इनकी मुलाकात भोली नाम की पंजाबन से होती है, जो कि लॉटरी पर पैसा लगाती थी। और इस बीच ये तीनों बुरी तरह से फंस जाते हैं, जिससे बड़ी ही मुश्किल से बाहर निकलते हैं और अपने आप को बचाते हैं। इसी कहानी को फिल्म में नजर आए पुलकित सम्राट बने हनी, चूचा बने वरुण शर्मा और लाली बने मनजोत सिंह ने बेहद खूबसूरती से निभाया और अपने शानदार अभिनय प्रदर्शन से इस फिल्म को सुपर डुपर हिट बनाया। बस यही थी फिल्म की कहानी, जिसे दर्शकों ने अपना बेहद प्यार देकर ब्लॉकबस्टर बनाया था। आपको बता दें, वर्तमान में इस फिल्म को पूरे 8 साल बीत गए हैं और खबरों के अनुसार ऐसी खुशी में फिल्म के मेकर Farhan Akhtar अपनी फिल्म का थर्ड पार्ट लेकर आ रहे हैं। जी हाँ, आपको बहुत जल्द ही अब Fukrey 3 मूवी देखने को मिलेगी। खबर आई है कि Fukrey मूवी की कहानी पर फिल्म राइटर विपुल विगो और मृगदीप सिंह लाबा ने मिलकर काम करना शुरू कर दिया है। बताया जा रहा है कि इस बार फिल्म की कहानी पिछली बार की तरह लॉटरी पर बेस्ड नहीं होगी, बल्कि इस बार कहानी में एक्शन, ड्रामा और रोमांस भी होगा, जिस पर बेस्ड होगी इस फिल्म की पूरी कहानी, जिसे दमदार एक्शन, ड्रामा और सस्पेंस के साथ पर्दे पर उतारा जाएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि Fukrey 3 फिल्म में स्टार कास्ट कौन सी होगी, तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पहले पार्ट में सभी यंग कलाकार थे, जिसमें पुलकित सम्राट, वरुण शर्मा, ऋचा चड्ढा और मनजोत सिंह जैसे कलाकार शामिल थे। लेकिन इस बार कहा जा रहा है कि स्टार कास्ट में ये ना होकर कोई और ही कलाकार होंगे। जी हाँ, इस बार पुलकित सम्राट, वरुण शर्मा और मनजोत सिंह की जगह Salman Khan, sharukh khan और Ajay Devgan अभिनय करते हुए नजर आएंगे। इस बार की कहानी कुछ अलग ही और लाजवाब होगी, जिसमें Karina kapoor ऋचा चड्ढा की जगह अभिनय करती हुई दिखाई देंगी। इस बार की कहानी में न सिर्फ रोमांस बल्कि ड्रामा के साथ साथ एक्शन भी होगा और इसी के साथ ही बॉलीवुड इंडस्ट्री के Mithun दा भी फिल्म में नए किरदार के साथ एंट्री मारेंगे, जिनके ऊपर इस फिल्म की कहानी पूरी तरह से आधारित होगी, या फिर यूं कह लीजिए कि इस फिल्म का पूरा ताना बाना इनके इर्द गिर्द ही घूमेगा। लेकिन दोस्तों, आपको बताते चले कि अभी चुनी गई स्टार कास्ट में से किसी ने भी Fukrey 3 फिल्म में काम करने के लिए अपनी कोई भी कंफर्मेशन नहीं दी। साथ ही अभी फिल्म की कहानी पर काम चल रहा है, तो इसी को देखते हुए अभी फिल्म की कोई रिलीजिंग डेट सामने नहीं आई है, पर अभी से ही फिल्म को लेकर दर्शकों के बीच एक्साइटमेंट देखने को मिल रही है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है कि Fukrey 3 फिल्म के लिए चुनी गई स्टार कास्ट एकदम सही है या नहीं? आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही बॉलीवुड से जुड़ी ऐसी और भी मजेदार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।